Welcome to JOHNACADEMY, this is Shahul John. आज हम पढ़ने जा रहे हैं NIOS history code 315 chapter 2, जिसका नाम है भारत का भौगोलिक परिवेश और प्रागैतिहासिक सभ्यताएँ। फर्स्ट पार्ट को हम पहले ही पढ़ चुके हैं, अब हम इसके सेकंड पार्ट को पढ़ेंगे। फर्स्ट पार्ट को आप प्रीवियस वीडियो में देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं अपना। ताम्रपत्र युग तक हमने पढ़ लिया था, अब हम सेकंड पार्ट पढ़ने जा रहे हैं जो कि स्टार्ट है हिमालय क्षेत्र से। हिमालय पर्वत क्षेत्र विश्व की विशालतम और उच्च स्तरीय पर्वतीय श्रृंखलाएँ हैं। जैसा कि आपको पता है, जो हिमालय पर्वत है पूरे विश्व की सबसे बड़ी और ऊंच ऊंचे स्तर की पर्वत की श्रृंखला है, जो कि 2400 किलोमीटर लंबी है। कितने किलोमीटर लंबी है? 2400। यह श्रृंखलाएँ हमलावरों के साथ-साथ उत्तर की ओर से आने वाली मानसूनी शीत लहरों से भी हमारी सहायता करती है। देखो, हिमालय पर्वत जैसा आपको पता है इस टाइप का बना हुआ है, ट्रायंगल या, तो वो क्या करता है, हमें हमलावरों से भी बचाता है एक तो हिमालय पर्वत, साथ ही साथ जो उत्तर की ओर से, नॉर्थ की तरफ से जो हमारी जो मानसूनी शीत लहरें यानी कि मानसून की ठंडी हवाएँ जिससे बर्फ तक जम जाती है, उनसे भी हमें बचाता है। ये समुद्र से उठने वाली मानसूनी हवाओं को रोककर उत्तरी मैदानी क्षेत्रों में वर्षा का कारण बनती है। और जो समुद्र से उठने वाली जो मानसूनी हवाएँ हैं, जब समुद्र से मानसूनी हवाएँ उठती हैं तो जब वो बहते बहते यानी कि उड़ते उड़ते जब जाती है हिमालय की तरफ, तब वह हिमालय से टकरा कर जब वह वापिस आती है तो वर्षा के रूप में हमारे देश भारत में बरसती है। उत्तर पश्चिम दिशा में विभाजित हिमालय श्रृंखला में भारतीय मैदानी क्षेत्रों को अफगानिस्तान के जरिए ईरान और मध्य एशिया को जोड़ने वाले मुख्य मार्ग शामिल हैं। तो उत्तर पश्चिम दिशा में विभाजित जो रखे हैं हिमालय श्रृंखला में भारतीय मैदानी क्षेत्र जो हैं वो अफगानिस्तान के जरिए ईरान और मध्य एशिया को जोड़ने वाले क्या है, मेन इंपॉर्टेंट मार्ग माने जाते हैं। तो आपने जाना हिमालय क्षेत्र में क्या है, एक तो हिमालय क्षेत्र के जो पर्वत क्षेत्र है वो एक विश्व में बहुत ही बड़े हैं और ऊंचे स्तर के हैं। 2400 किलोमीटर उसकी औसतन किलोमीटर ये लंबे होते हैं। ये हमें हमें हमलावरों से भी बचाते हैं और ठंडी हवाओं से बचाते हैं। और साथ ही साथ समुद्र से जो हवाएं, मानसूनी हवाएं उड़ उठती है वो हिमालय से टकरा कर हमारे देश के अंदर वर्षा के रूप में बरस जाती है। साथ ही साथ अफगानिस्तान के जरिए ईरान और मध्य एशिया के मार्गों को भी जोड़ देती है। तो आपने पढ़ा हिमालय क्षेत्र के बारे में।
नेक्स्ट है सिंधु सिंधु नदी। सिंधु नदी के मैदानी क्षेत्र में पंजाब और सिंध शामिल है। सिंधु नदी में कौन शामिल है? मैदानी क्षेत्र, मैदानी क्षेत्र में पंजाब और सिंध। सिंधु नदी की सहयोगी नदियों की सिंचाई ने इस भूक्षेत्र को एक विस्तृत उपजाऊ मैदान बना दिया है। जो सिंधु नदी की सहयोगी नदियां हैं, यानी कि जो सिंधु नदी के अंदर आकर बहती हैं, उसने क्या करा, इस भूक्षेत्र को कैसा बना दिया, उपजाऊ बना दिया। एक बड़े बड़े एरिए को उपजाऊ बना दिया जहां पर आसानी से फसलें उगती हैं, जिसके कारण यह क्षेत्र उपमहाद्वीप का खाद्य केंद्र बन गए हैं। इसलिए क्या बन गए ये उपमहाद्वीप का खाद्य केंद्र, यानी कि हमारे देश को खाद्य यानी कि खाद्य भोजन उपलब्ध कौन करवाता है, यही क्षेत्र जिसमें पंजाब आता है। यह क्षेत्र गेहूं की खेती के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। जैसा कि आप जानते हैं पंजाब गेहूं की खेती के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्षेत्र माना जाता है। और किसकी वजह से हो पाया ये, जो सिंधु नदी की सहयोगी नदी बहकर आती है सिंधु नदी में, उसके वजह से क्या हुआ, वो मैदान उपजाऊ बन गया, जिससे वो गेहूं का प्रोडक्शन होने लग गया पंजाब के अंदर ज़्यादा। सिंध क्षेत्र में निचली सिंधु घाटी और डेल्टा शामिल है। और सिंध क्षेत्र में क्या क्या शामिल है, निचली सिंधु घाटी और डेल्टा शामिल है। सिंध नदी के मैदान क्षेत्र में ही इस उपमहाद्वीप में पहली बार हड़प्पा संस्कृति की शहरी सभ्यता के विकास की झांकी देखने को मिलती है। जो सिंध नदी का जो मैदान का क्षेत्र है, इस महा उपमहाद्वीप में पहली बार कौन सी सभ्यता को देखने को मिलती है, हड़प्पा संस्कृति की शहरी सभ्यता। ठीक है, तो आपने क्या जाना सिंधु नदी के बारे में? एक तो सिंधु नदी के मैदानी क्षेत्र में पंजाब और सिंध शामिल है। ठीक है, जहाँ सिंधु नदी बहती है उसके मैदानी क्षेत्र में कौन शामिल है, पंजाब और सिंध। और पंजाब और सिंध, सिंधु नदी, और ये उस क्षेत्र को क्या बना देते, उपजाऊ, क्योंकि सिंधु नदी में जो सहयोगी नदी जो उसको सपोर्ट करती है, यानी कि आकर उसके अंदर मिलती है सिंधु नदी के अंदर, वो उस क्षेत्र को क्या बना देती है, उपजाऊ। जिसके कारण क्या होता है, वो जो क्षेत्र है जैसे कि पंजाब और सिंध, वहाँ हमारे देश के अंदर एक खाद्य केंद्र बन गया, यानी कि फस खाने पीने की चीज़ें उपलब्ध कराने लग गया, जैसे कि गेहूं हो गया, चावल हो गया। तो ये जो क्षेत्र है गेहूं की खेती के लिए बहुत महत्वपूर्ण बन गए हैं पंजाब सिंध। सिंध क्षेत्र में निचली सिंधु घाटी और डेल्टा शामिल है। दूसरी ओर यहाँ सबसे पहले हड़प्पा सभ्यता की शहरी सभ्यता के विकसित होने की झलक भी यहीं पे मिली है। तो आपको ये समझ आ गया होगा सिंधु नदी।
अब आती है बारी गंगा की घाटी की। गंगा की घाटी में सिंधु क्षेत्र की तुलना में अधिक वर्षा होती है और यह क्षेत्र अधिक नमी वाला है। तो गंगा की घाटी सिंधु क्षेत्र की तुलना में, गंगा की घाटी में क्या होता है, सिंधु क्षेत्र की तुलना में अधिक बारिश होती है, अधिक वर्षा होती है और ये क्षेत्र क्या है, अधिक नमी वाला है। कौन सा क्षेत्र? गंगा की घाटी वाला। गंगा के मैदानी क्षेत्र को तीन उप क्षेत्रों में बांटा गया है। ठीक है, तो गंगा के मैदानी क्षेत्र को कितने उप क्षेत्रों में बांटा गया? तीन, ऊपरी, दूसरा मध्य और तीसरा निम्न। कितने उप क्षेत्रों में बांटा गया? तीन। कौन कौन से? ऊपरी, दूसरा मध्य, तीसरा निम्न। गंगा नदी के ऊपरी क्षेत्र में उत्तर प्रदेश के पश्चिमी और दक्षिणी क्षेत्र शामिल हैं। तो गंगा नदी के जो ऊपरी क्षेत्र हैं उसमें कौन शामिल है? उत्तर प्रदेश के पश्चिमी और दक्षिणी क्षेत्र। और उत्तर वैदिक युग में ये आर्यों का निवास स्थान बना। और उत्तर वैदिक युग जब था तब ये आर्यों का निवास स्थान बना था। जब यहाँ रहकर उन्होंने खेतीबाड़ी की, आर्यों ने यहीं पे रह के क्या करी, शुरू में खेतीबाड़ी करी थी। मध्य गंगा का मैदानी क्षेत्र क्षेत्र का उपजाऊ है। मध्य गंगा का मैदानी क्षेत्र कैसा है? उपजाऊ। ठीक है, जो मध्य गंगा है वहां का जो मैदानी क्षेत्र है उपजाऊ, आसानी से वहां पर फसलें उगाई जाती हैं, अन्न बोया जाता है। भारत के दो प्रमुख धर्मों जैन और बौद्ध धर्म का जन्म इन्हीं क्षेत्रों में ही हुआ है। तो जैन धर्म का और बौद्ध धर्म का जन्म इन्हीं क्षेत्रों में हुआ। तो आपने गंगा की घाटी के बारे में ये जाना है। फिर आती है प्रायद्वीपीय भारत। गंगा व यमुना के दक्षिण उभरता हुआ विशाल भूखंड भारत का प्रायद्वीपीय पठार कहलाता है। जो गंगा और यमुना के दक्षिण में जो उभरा हुआ विशाल भूखंड है, जो बहुत बड़ा एरिया है गंगा व यमुना के दक्षिण में, क्या कहलाता है? भारत का प्रायद्वीपीय पठार, जिसका आकार मोटे तौर पर त्रिभुजाकार है, यानी कि ट्रायंगल के तौर पर है। इसका आधार गंगा की घाटी है तथा शीर्ष सुदूर दक्षिण कन्याकुमारी में स्थित है। इसका जो आधार कैसा है? गंगा की घाटी, और शीर्ष कैसा है? सुदूर दक्षिण कन्याकुमारी में स्थित है। दक्कन का पठार एक लावा पठार का उदाहरण है। जो दक्कन के पठार में क्या निकलता है? लावा। लावा पठार का उदाहरण है वो, जो ज्वालामुखी उद्गार की अंतिम चरण में निस्तृप्त लावा के फैलने से बना है। कैसा बन गया है वो? लावा के फैलने से बना है। ये प्राचीन गोंडवाना प्लेट का हिस्सा है जो कालांतर में अलग होकर वर्तमान रूप को प्राप्त किया हुआ है। पहले वो क्या था, कैसा था? प्राचीन गोंडवाना प्लेट से बना था वो, जो अब अलग हो चुका है। ठीक है, तो किसका हिस्सा था वो? प्राचीन गोंडवाना का। तो आपको समझ आ गया होगा प्रायद्वीपीय भारत। फिर आता है नोट में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लिखे गए हैं, पॉइंट लिखे गए हैं, जैसे कि कावेरी डेल्टा क्षेत्र राज्य में चावल का कटोरा के नाम से भी जाना जाता है। तो, तो अगर क्वेश्चन आता है कि कावेरी डेल्टा क्षेत्र राज्य किसे कहते हैं और या उसको किस नाम से जाना जाता है, तो कावेरी डेल्टा क्षेत्र राज्य को चावल का कटोरा के नाम से जाना जाता है। चावल की खेती के कारण रायचूर दोआब क्षेत्र को दक्षिण क्षेत्र को दक्षिण भारत का चावल केंद्र कहा जाता है। और चावल केंद्र किसे कहा जाता है? रायचूर दोआब क्षेत्र। तो रायचूर दोआब क्षेत्र को दक्षिण भारत को दक्षिण भारत का चावल केंद्र कहा जाता है। तो चावल का केंद्र किसे माना जाता है? दक्षिण क्षेत्र को माना जाता है या रायचूर दोआब क्षेत्र। समुद्र तट मैदानी क्षेत्र में पूर्व में तमिलनाडु और पश्चिम में केरल केरल प्रदेश में प्रागैतिहासिक काल से तालाबों द्वारा सिंचाई लोकप्रिय थी। जो समुद्री तट मैदानी क्षेत्र में पहले शुरू शुरू में पूर्व में का मतलब होता है, पूर्व का मतलब होता है पहले के समय में तमिलनाडु और पश्चिम, पूर्व में तो तमिलनाडु और पश्चिम में केरल प्रदेश में तालाबों द्वारा सिंचाई लोकप्रिय हुआ करती थी। ठीक है, तो मैं समुद्री तट के क्षेत्र में पूर्व में तमिलनाडु और पश्चिम में केरल प्रदेश में तालाबों द्वारा सिंचाई लोकप्रिय थी। कौन से समय में? प्रागैतिहासिक काल में। तो ये आपका सेकंड पार्ट, सेकंड चैप्टर का खत्म होता है। और वीडियोस के लिए प्लेलिस्ट को जरूर चेक करें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स से लाइक शेयर करना ना भूलें।